नमस्कार, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज हम जानेंगे Asian Paints के Q1 results FY 2025 के रिजल्ट्स आ चुके हैं। शॉर्ट समरी में बोले तो रिजल्ट्स रिजल्ट्स कोई डिजास्टर से कम नहीं है। देख लेते हैं एक बार फंडामेंटल्स और थोड़े से टेक्निकल्स। क्विक स्निपेट देख लेते हैं। Asian Paints स्क्रीनर क्या बता रहा है। सेल्स है दो percent down year on year और क्वार्टर क्वार्टर थोड़ा सा इंक्रीज जरूर है, लेकिन फिर भी ईयर ऑन ईयर डिक्लाइन है। इबिटा में मैसिव डिक्लाइन आया है, यहाँ तो बीस परसेंट का डिक्लाइन है। नेट प्रॉफिट में पच्चीस परसेंट का डिक्लाइन है। क्वार्टर क्वार्टर भी देखें, ईयर ऑन ईयर भी देखें, क्योंकि इबिटा पे इफेक्ट पड़ा है। वो कंपनी जो कंसिस्टेंट Compounder कही जाती है और investors की डार्लिंग है, उसका इतना बुरा हाल, बिल्कुल कल अगर रेड पेंट हो जाए पूरा तो सरप्राइज नहीं होगा। ईपीएस में भी 25% का डिक्लाइन है। क्लियरली हम देख सकते हैं, अगर क्वार्टरली से थोड़ा और डिटेल में देखें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे एक्सपेंड आया, पे दिक्कत आई है, उन्नीस परसेंट पे बैठा हुआ है, अच्छा नहीं है। Birla Opus पहले ही आया है, चारों तरफ आपको भी Birla Opus के पेंट्स बोर्ड्स दिखने लगे होंगे। और भी एग्रेसिव होकर बिरला लग ग्रुप लगा हुआ है पेंट्स के सेक्टर में, तो क्लियरली इस पर भी इफेक्ट आएगा। इनकी जो प्रेस रिलीज थी, अगर आप वो भी देखो Asian Paints की, तो यहाँ आपको सब कुछ भी पॉजिटिव देखने को नहीं मिला, एटलीस्ट मुझे तो। कंसोलिडेटेड नेट सेल्स 2.3% डाउन है, स्टैंड अलोन 2.3% डाउन है, पैट डाउन है 25%, ये हम पहले देख चुके हैं। हाईलाइट्स में क्या बता रहे हैं कि बिजनेस डेकोरेटिव इंडिया जो ग्रोथ है वो डिक्लाइन हुई है, और ये कुछ फैक्टर बता रहे हैं जैसे इलेक्शंस, सीवियर हीट वेव जो कंजप्शन को इम्पैक्ट किए, और इन्होंने प्राइस कट भी लिए थे कंपटीशन के चलते, और जिसकी वजह से इनको और दिक्कत हो रही है। होम डेकोर बिजनेस में थोड़ी ग्रोथ है पर ये इतना बड़ा नहीं है। जियो लोकेशन जैसे इथोपिया, श्रीलंका, बांग्लादेश, यहाँ पे भी इनको इफेक्ट आ रही है। यहाँ पे भी मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशंस ठीक नहीं है, प्लस जो करेंसी डिवैल्यूएशन हो रही है वो इनको यहाँ पे बिल्कुल ही फ़ायदा नहीं कर रही है और इनको क्लियरली नुकसान देखने को मिल रहा है। इनके स्टेटमेंट में पढ़ रहा था जहाँ इन्होंने बताया कि किस तरीके से कहाँ कहाँ दिक्कत आ रही है, वेदर के कारण आ रही है, और जो मटेरियल है, जो इन्फ्लेशन है उसकी वजह से भी आ रही है। सप्लाई चेन मैनेजमेंट अभी भी दिक्कत है, अभी भी गल्फ में जो रेड सी वाला जो रूट है अभी भी है। आज ही या कल ही हमने न्यूज़ सुना कि एक हूदीज़ ने एक ऑयल टैंकर पे अटैक किया और डैमेज कर दिया, जो इंडियन नेवी ने रेस्क्यू किया जिनके सेलर्स को। तो अभी ये डिमांड रहेगी रहेगी और Birla Opus का भी रहेगा। तो क्लियरली बहुत ही ख़राब रिजल्ट है। अगर आप थोड़ा सा इनके सेगमेंट में भी जाएंगे ना तो इंटरनेशनल बिजनेस में इनका डिक्लाइन है two point three percent. Home decor bath fittings में टेन पॉइंट थ्री परसेंट ग्रोथ है, बट अगेन ये जो होम डेकोर बिजनेस है ना, ये बहुत ही अर्ली स्टेज पे है, स्टार्टिंग पे है। सिर्फ नाइन्टी थ्री परसेंट, देखिए एट्टी फोर से बढ़ के नाइन्टी थ्री पॉइंट फोर करोड़ का है, तो बहुत बड़ा नहीं है बट ग्रोथ कर रहा है। किचन सेल्स भी देखिए फोर पॉइंट सिक्स करोड़, ये भी सौ करोड़ से कम का है। वाइट ओक जो वेदर सील है ये भी देखिए इंक्रीज हुई है 29.7%। बहुत ही छोटा-छोटा सेगमेंट है इनके, तो इससे इनको ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ है। अगर आप भूल गए तो मैं याद दिला दूँ, ये 29% 93 करोड़ या सौ करोड़ की बात चल रही है। अगर आप इनका आ, सेल देखेंगे, कंसोलिडेटेड देखेंगे तो ऑलमोस्ट 9000 करोड़ के पास है। कहाँ 9000 करोड़ और कहाँ 100 करोड़, तो क्लियरली हमको फ़र्क दिख रहा है। अगर हम इनकी इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में भी चाहें और सीधा इनके आउटलुक इंडेक्स में चले जाएँ, क्या बता रहे हैं, क्या इनको आउटलुक देखने को मिल रहा है, तो यहाँ ये कह रहे हैं कि ग्रीन शूट कुछ रूरल मार्केट्स में इनको प्रोग्रेस देखने को मिल रही है, लेकिन मानसून है किस तरह से इफेक्ट करेगा वो भी डिपेंड कर रहा है। फेस्टिव सीजन का भी इनको उम्मीद है, लेकिन अगेन इलेक्शंस के बाद किस तरह का मोमेंटम आता है, किस तरह से सप्लाई चेन और रेड सी में जो क्राइसिस है वो ख़त्म होता है, इस पर भी डिपेंड करेगा। और जो नेपाल, बांग्लादेश, इजिप्ट जहाँ इंटरनेशनल है, ये वहाँ पर भी मैक्रो इकोनॉमिक ग्रोथ दिखनी चाहिए, जो कि फ़िलहाल नहीं दिख रही है। आइए टेक्निकल देख लेते हैं। हम पहले भी कई बार टेक्निकल कर चुके हैं Asian Paints की, अगर आपने पुराना वीडियो नहीं देखा तो दैट इज़ ओके. तो ये ऊपर से काफ़ी नीचे तीन हज़ार पैंतीस सौ से एक्चुअली काफ़ी नीचे आया हुआ है और तीन हज़ार अट्ठाईस सौ के आसपास स्ट्रगल कर रहा है। यहाँ पे अगर रिजल्ट अच्छा आता तो ये ऊपर आता। इनफैक्ट अगर रिजल्ट अच्छा आना होता तो ये पहले ही कम से कम बत्तीस, चौंतीस या पैंतीस सौ के आसपास मंडरा रहा होता, लेकिन मार्केट में पहले से सबको पता था कि इसकी रिजल्ट अच्छा आने वाला है नहीं, तो वापस तीन हज़ार पे ट्रैक कर रहा था। अब नीचे जाने के चांसेस हैं। अगर आप थोड़ा सा इसको एक्सपेंड करें तो हम पहले भी इसकी एनालिसिस कर चुके हैं, जहाँ ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बना के ऊपर गया था, जो टारगेट पूरा हो चुका है। अब ये डिक्लाइन पर ही है। अगर आप देखो तो लगातार ही हायर लो, हायर हाई, फिर हायर लो, अब और हायर लो बनने के चांसेस हैं। ये गैप डाउन था, इसको भी फिल करना था। इस ट्रेंड लाइन को भी हम वीकली बेस पे देखेंगे। अगर हम क्विकली मूविंग एवरेज लगा ले 200 तो उसके नीचे है, और अगर आप फिफ्टी डेमा ऑन करोगे तो ये उसके भी नीचे है। कायदे से अगर अच्छा रिजल्ट आता तो ये इसको कट करती और यहाँ पे गोल्डन क्रॉसओवर मिलता, जो कि फ़िलहाल मुश्किल लग रहा है। हंड्रेड देखोगे वो भी नीचे है। तो मूविंग एवरेज के साथ नहीं, क्विकली वीकली लगा लेते हैं। वीकली बेस पे हमको थोड़ा सा और बेटर अंडरस्टैंडिंग देखने को मिलेगी। हाँ, वीकली पे आप देखोगे तो अगेन ये नीचे बैठा हुआ है, इस चैनल पे नीचे बैठा हुआ है। अगर आप इस लेवल पर भी आप एक ड्रॉ करो ना, आप इस लेवल पर एक एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो, देखोगे कि इस पॉइंट पर भी आप कई बार इसको यहाँ पे support resistance, support resistance, support resistance का गेम यहाँ पे पहले हो रखा है इसको। तो ये एक पॉइंट है जहाँ सपोर्ट रेजिस्टेंस हो रखा है और यहीं पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो ईजी नहीं होगा इसके लिए रेजिस्टेंस बीट करना, और ये वीकली बेस पर भी याद रखिए। लेकिन इसी लाइन, जो यही लाइन है, इसी को अगर हम क्लोन कर लें और नीचे हल्का सा पेस्ट कर लें तो एक सपोर्ट हमको नीचे भी दिखता है। अगर हम इसको कुछ यहाँ पे ड्रॉ कर लें इस तरीके से, तो भी हमको कंसिस्टेंटली एक सपोर्ट दिख रहा है। अगर देखें तो यहाँ पर भी एक सपोर्ट है, यहाँ पर एक सपोर्ट है, यहाँ पर भी इसने कई बार टच करने की कोशिश की है। तो इस लेवल पर ये वापस आ सकता है। और ये लेवल कितना है, ये सत्ताईस सौ का के आसपास का है। तो आ, टच नहीं कर, मैं तो टच नहीं करूँगा, मैं वेट करूँगा सत्ताईस सौ या उसके भी नीचे आए। एक्चुअली अगर Asian Paints में है तो यहाँ से या कंपटीशन बहुत आ चुका है, दो बड़े कॉम्पिटिटर अग्रेसिव, शायद कंज्यूमर्स को जरूर फ़ायदा हो बट कंपनियों को नुकसान होगा। वो प्राइस कट एग्रेसिव मार्केटिंग करेंगी तो नुकसान हो सकता है। और अगर मेरे को सरप्राइज़ नहीं होगा ये कि इसको भी तोड़ते हुए कम से कम पच्चीस सौ चौबीस सौ के लेवल पर आ जाए। तो ये थे technical analysis. याद रखिए ना मेरे कहने पे ना किसी कहने पे बाय करना है ना सेल करना है, आपको अपनी analysis करनी है, फंडामेंटल टेक्निकल फिर डिसीजन लेना है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Like share subscribe.